फ्रेंड्स, आज बाजार में बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट हुई, लोगों को बहुत ही ज़्यादा लॉस हुआ, बहुत सारे सेक्टर में ज़बरदस्त गिरावट हुई है। बैंकिंग सेक्टर के अंदर, फाइनेंशियल सेक्टर में, साथ में ऑटो सेक्टर में और मेटल सेक्टर में बहुत ज़्यादा गिरावट हुई है, ज़बरदस्त लोगों को लॉस हुआ है। तो ये गिरावट क्यों हुई और इसके पीछे जो वजह है, क्या वो और आगे तक चलने वाली है? ये गिरावट का दौर क्या और आगे चलेगा या फिर ये गिरावट थम सकती है? कल क्या हो सकता है, कल क्या तेजी बनेगी या फिर गिरावट का दौर और आगे चलेगा? काफ़ी समय के बाद कल तेजी बनी थी, लेकिन आज उस तेजी पे ब्रेक लग गया और फिर बड़ी गिरावट हो गई। तो ये जो गिरावट का दौर है कब तक चलेगा और ऐसे समय में हमें कौन से स्टॉक में निवेश करना चाहिए? रिसर्च एनालिस्टों की राय जानकर ही हमें काम करना चाहिए, क्योंकि इस समय बाजार की डायरेक्शन किसी को भी नहीं पता है। एक दिन तेजी बनती है, फिर दूसरे दिन भयंकर गिरावट होती है। तो इस समय हमें सुरक्षित निवेश करना चाहिए। तो इसके लिए हम आईसीआईसीआई डायरेक्ट के द्वारा नियुक्त बताए गए 15 स्टॉक के ऊपर डिस्कस करेंगे और वो कौन से बड़े रीजन है जिसकी वजह से बड़ी गिरावट हुई। लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देश में कोरोना के बढ़ते मामले दलाल स्ट्रीट के लिए सेंटीमेंट पर अपना असर डाल रहे हैं। बाजार में आज जबरदस्त गिरावट हुई है और आज sensex करीब 49,180 पर क्लोज हुआ, यानी 817 पॉइंटों की गिरावट हुई, बहुत बड़ी गिरावट हुई है। करीब 1.74% डाउन हो चुका है sensex और इसने अपने 50,000 के लेवल को तोड़ा है। और nifty में भी 14,561 पर क्लोजिंग आई है, यानी 252 पॉइंट डाउन है nifty भी और 1.71% की गिरावट हुई है nifty के अंदर ही, यानी जबरदस्त गिरावट हुई है और ज़्यादा करके ज़्यादा गिरावट हुई है बैंकिंग सेक्टर के अंदर। banknifty करीब 2.42% डाउन हुई है और वो भी ज़्यादा करके पीएसयू बैंक के अंदर करीब 3% की गिरावट है, बहुत बड़ी गिरावट है। और ऑटो और फाइनेंशियल सेक्टर में बहुत ज़्यादा गिरावट हुई है, करीब 2% के आसपास टूटी है। उसके पीछे वजह क्या, उसको हम डिस्कस करते हैं। कोविड नाइन्टीन के बढ़ते मामलों में पूरी दुनिया में आ रही इकोनॉमी रिकवरी के लिए एक बड़ा खतरा बन गया है। पूरी दुनिया में कोविड नाइन्टीन के मामलों में एकाएक बड़ी तेजी आ गई है और इस वजह बढ़त की वजह से 2021 में ग्लोबल जीडीपी ग्रोथ को लेकर फिर से चिंता पैदा हो गई है। जर्मनी, फ्रांस, इटली जैसे देशों में कोरोना की तीसरी लहर देखने को मिल रही है और इन देशों के तमाम हिस्सों में फिर से लॉकडाउन लगा दिया गया है। जियोजित फाइनेंशियल सर्विस के वीके विजय कुमार का कहना है कि कोविड के सिर उठाने की वजह से ग्लोबल जीडीपी के अनुमान में कमी रहने की संभावना है। विजय कुमार ने कहा कि आगे भारत में क्रूड ऑयल की कीमतों में गिरावट कोविड की वजह से आई मांग में कमी का संकेत है। देश में इकोनॉमी गतिविधि एक बार फिर से कमजोर पड़ रही है। देश के अलग अलग हिस्सों में लॉकडाउन लगाया जा रहा है, जिसका असर बाजार पर और इकोनॉमी पर पड़ रहा है। और सेकेंड जो रीजन है, दुनिया भर में राजनीतिक तनाव भी बाजार के लिए सेंटीमेंट पर असर डाल रहा है। राइटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक उत्तरी कोरिया ने वीकेंड पर दो छोटी दूरी की मिसाइलें दागी है। अमेरिकी और साउथ कोरियन ने अपनी इस बात की पुष्टि भी की है, लेकिन अमेरिका ने इस बात को तुलना देते हुए कहा है कि वह उत्तर कोरिया के साथ बातचीत करने के लिए अभी भी तैयार है। और तीसरा जो रीजन है, अधिकांश एशियाई मार्केट में यूरोप में लॉकडाउन की खबरों ने और साथ में अमेरिका में टैक्स बढ़ोतरी की खबरों ने दबाव बना के रखा हुआ है। और राइटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक बुधवार को एशियन बाजारों ने पिछले दो हफ्तों का निचला लेवल छू लिया है। यूरोप में कोरोना के बढ़ते मामले, लॉकडाउन के ऐलानों और अमेरिका में संभावित टैक्स बढ़ोतरी को खबरों ने लोगों को जोखिम लेने की क्षमता पर असर डाला है और लोग शेयर बाजार से निकलकर सुरक्षित निवेश की तरफ विकल्प के रूप में तलाश रहे हैं। और जो फोर्थ इसका जो मेन रीजन है गिरावट का, वो है लोन मॉरेटोरियम पर कल आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद बैंकिंग शेयरों में जोरदार जोश देखने को मिला था, लेकिन आज इन बैंकिंग शेयरों में मुनाफा वसूली का दबाव हावी हुआ और इसके चलते ICICI bank, HDFC bank, Axis bank, Kotak Mahindra bank, SBI पर जबरदस्त दबाव बनाया और इनमें जबरदस्त सेलिंग प्रेशर बना, लोगों ने प्रॉफिट बुक किया, थोड़ी सी तेजी जो बनी थी उसकी वजह से। तो ये इस वजह से बाजार में सेंटीमेंट बिगड़ने लगा। और दीनदयाल इन्वेस्टमेंट के मनीष का कहना है कि 14,750 से लेके 14,900 के जोन में nifty के लिए हिडल है। जब तक nifty ऊपर की तरफ इस लेवल को मजबूती के साथ नहीं तोड़ता है तब तक वह दायरे में बंधा रहेगा। अगर nifty ये लेवल पार नहीं कर पाता है तो फिर हमें इसमें 14,400 के स्तर को भी देखने को मिल सकता है। वही अगर बाजार 14,900 के स्तर पर टिके रहने में कामयाब रहता है तो फिर ये 15,300 तक जा सकता है। वही Motilal Oswal के चंदन तपड़िया का कहना है कि 14,900 और 15,000 का लेवल पाने के लिए nifty को 14,750 के स्तर पर टिके रहना जरूरी होगा। nifty के लिए 14,700, 14,600 एक तत्काल सपोर्ट है और उस पर उसको टिके रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है, वरना फिर भयंकर गिरावट की संभावना बन रही है। तो इस तरह से जो रिसर्च एनालिस्टों की राय निकल के आ रही है कि फिलहाल बाजार के सेंटीमेंट बिगड़े हुए और ऐसे समय में हमें निवेश सुरक्षित करना चाहिए। बाजार में अगर हमें काम करना है तो निवेश तो करना ही होगा, बाजार जोखिमों के अधीन होता है और इस समय हमें निवेश के लिए सुरक्षित स्टॉक में निवेश करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, शेयर बाजार में ग्रोथ बनाम वैल्यू की बहस तो चलती रहेगी और इस पर जल्दी विराम लगने वाला नहीं है, किंतु ऐसे में निवेश को एक निश्चित अवधि में पैसा कमाने पर फोकस करते हुए वैल्यू स्टॉक की तरफ ही रुख करना चाहिए। पहले ये समझ लेते हैं कि वैल्यू और ग्रोथ को लेकर अक्सर होने वाली चर्चा आखिर क्या है। ग्रोथ स्टॉक उन शेयरों को कहते हैं जिनमें एक निश्चित समय में बाजार से प्रदर्शन करने की क्षमता होती है। वही वैल्यू स्टॉक उन शेयरों को कहते हैं जो अपने आंतरिक मूल्य के नीचे कारोबार करते रहते हैं। बाजार के जानकारों का कहना है कि वर्ष 2020 में वैल्यू कंपनीज कम बैक कर सकती है। आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने हाल में आए एक नोट में कहा है कि लगभग 10 साल के अंडर परफॉर्मेंस के बाद वैल्यू शेयर एक बार फिर से निवेशकों के रडार पर है। वैल्यू स्टॉक या ऐसे स्टॉक जो अपने अपनी वैल्यू के नीचे कारोबार करें, उनमें फाइनेंशियल ईयर 2022 में जोरदार कम बैक देखने को मिल सकता है। वैल्यू और ग्रोथ पर अलग अलग लोगों की अलग अलग व्याख्या और परिभाषा है। उदाहरण के लिए एक अच्छी ग्रोथ संभावना वाली, अच्छे सेक्टर और अच्छे प्रदर्शन करने वाली कंपनी, अच्छे प्रबंधन वाली कंपनी जिसके लिए फ्यूचर में व्यापक संभावना है। कुछ लोगों के लिए लंबी अवधि के नज़रिए से ये वैल्यू स्टॉक हो सकता है। हालाँकि वर्तमान में ऐसा हो सकता है कि वो शेयर आपको महँगा लगे। टोरस म्यूचुअल फंड के प्रसन्ना पाठक का कहना है कि लंबे समय से ग्रोथ स्टॉक का काफ़ी प्रदर्शन अच्छा रहा है और इस समय उनमें अधिकांश वेल डिस्कवर्ड और महँगे नजर आ रहे हैं। तो अब हमें ये महसूस होता है कि पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में पर्याप्त लिक्विडिटी के चलते वर्ष 2020 में वैल्यू स्टॉक लाइमलाइट में रहेंगे। और इस नज़रिए से देखें तो आईसीआईसीआई डायरेक्ट के हिसाब से उन्होंने 15 स्टॉक की सूची दी है जिनको हमें जानना चाहिए और उनमें हमें निवेश करने की संभावना तलाशनी चाहिए। तो उनमें जो स्टॉक पहला है वो है एसबीआई। एसबीआई में आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से निवेश की सलाह दी गई है और इसको एक तरह से अंडर वैल्यू कहा गया बहुत सारे रिसर्च एनालिस्टों की तरफ। सेकंड है एक्सिस बैंक, जिसके अंदर भी निवेश की सलाह दी गई है आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से। उसके बाद में है पीएफसी और फिर फ्रेंड्स है उन्होंने दिया है फेडरल बैंक। उनके बाद में उनकी तरफ से जो सलाह दी गई वो है एलएनटी और उसके बाद उन्होंने कहा है खरीदने के लिए अंबुजा सीमेंट, एसीसी सीमेंट और बाद में उन्होंने कहा है कि आपको गेल में निवेश करना चाहिए, एनटीपीसी में निवेश करना चाहिए, सीईएससी में निवेश करना चाहिए। साथ में उन्होंने कहा है टाटा मोटर्स में आपको निवेश करना चाहिए। जैसे कि आपको पता ही है स्क्रैप पेज पॉलिसी आ गई है सरकार की, जिसकी वजह से अब 15 ईयर के ऊपर की जितनी भी कमर्शियल व्हीकल है उनको स्क्रैप करना होगा, यानी बहुत ज़्यादा कारोबार बढ़ेगा ऑटो सेक्टर में। इसलिए उन्होंने कहा कि टाटा मोटर में निवेश करना चाहिए आपको। साथ में मदरसन सुमी में निवेश करने के लिए उन्होंने कहा है, बजाज ऑटो में कहा है, यानी बहुत ही ज़बरदस्त गोल्डन पीरियड आने वाला है ऑटो सेक्टर के लिए। तो आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से ऑटो सेक्टर में निवेश के लिए सलाह दी जा रही है। साथ में उन्होंने कहा कि आपको सिप्ला और सन फार्मा में भी निवेश करना चाहिए, यानी आपको पता ही है कोविड नाइन्टीन की वजह से फार्मा सेक्टर में ज़बरदस्त आगे तेजी बनेगी और ये सेक्टर काफ़ी समय से अंडर परफॉर्मर रहा है और आगे इसमें बहुत ज़्यादा अब भावना बन रही है, तेजी इसमें आ सकती है। तो आपको फार्मा सेक्टर के सन फार्मा और सिप्ला में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो इस तरह से उन्होंने पंद्रह स्टॉक सुझाए जिसमें बैंकिंग सेक्टर के भी है, साथ में सीमेंट सेक्टर के है और पावर सेक्टर के है और मेन ऑटो सेक्टर के है और फार्मा सेक्टर के। तो इन शेयरों में आपको एक निवेश कर लेना चाहिए, यह आपका निवेश सुरक्षित रखेगा और आने वाले समय में अगर बड़ी गिरावट बाजार में होती है, करेक्शन का दौर भी आता है, तो आपके इन्वेस्टमेंट को भी ये सुरक्षित रख सकते हैं। क्योंकि अगर इस समय जब बाजार की दिशा हमें पता नहीं, हो सकता है बड़ी गिरावट हो जाए, ऐसे समय में हमें रिस्की स्टॉक में निवेश नहीं करना चाहिए, सुरक्षित निवेश करना चाहिए ताकि हमारा जो निवेश है वो सुरक्षित रहे और हमें अच्छा खासा एक रिटर्न भी मिले। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.